Hello friends, welcome back to my YouTube channel commerce VANI. ये जो आज का मेरा वीडियो है ये है सीए मेंबर जो लोग प्रैक्टिस कर रहे हैं। दोस्तों, आप लोग किस तरीके से बल्क में UDIN Generation कर सकते हैं, इसके रिगार्डिंग में मैं ये वीडियो बना रहा हूं। तो दोस्तों, इसके अंदर में हम देखेंगे कि UDIN क्या है और किस तरीके से हम जो है UDIN को बल्क में जनरेट कर सकते हैं। और इस चीज़ को पूरी तरीके से जानने के लिए जुड़े रहिए हमारे साथ में वीडियो के एंड तक। तो चलिए दोस्तों, शुरुआत करते हैं। सबसे पहले दोस्तों ये जान लेते हैं कि UDIN क्या है। दोस्तों, UDIN जैसा कि आप सब जानते हैं कि ये मेरा यूनिक डॉक्यूमेंट आइडेंटिफिकेशन नंबर है। ये टोटल 18 डिजिट का है जिसको सिस्टम जनरेट करके देता है एक यूनिक नंबर, जो एक प्रैक्टिसिंग चार्टर्ड अकाउंटेंट डॉक्यूमेंट को सर्टिफाई करने के लिए या अटेस्ट करने के लिए यूज करता है। दोस्तों, इसके अंदर में 17 जून 2020 को एक announcement आया है इंस्टीट्यूट के तरफ से, जहां पे ये बोला गया है कि आप जो UDIN है उसको बल्क में जनरेट कर सकते हैं सर्टिफिकेट के लिए। तो यहां पे देखते हैं क्या बात लिखा गया है। A provision for generating UDIN in bulk for certificates has been incorporated in UDIN portal. और इस बल्क को मैक्सिमम आप 300 UDIN एक टाइम में जनरेट करने के लिए यूज कर सकते हैं और इसको आप एक्सेल फाइल के थ्रू से कर सकते हैं। तो दोस्तों आइए देखते हैं कि स्टेप वाइज कैसे हम इस UDIN को बल्क में जनरेट कर सकते हैं। सबसे पहले दोस्तों आपको लॉगिन करना पड़ेगा, फिर मेन्यू बार में जाना पड़ेगा और फिर चूज करना पड़ेगा Bulk UDIN for certificates. यहाँ पे आप minimum 3 certificate at a time generate कर सकते हैं और maximum 300 certificates at a time generate कर सकते हैं। इसका प्रोसेस देखते हैं दोस्तों। सबसे पहले आपको एक टेम्पलेट फाइल को डाउनलोड करना पड़ेगा जो होगा आपके सामने एक्सेल फॉर्मेट में, और ये एक्सेल जो है एक्सेल 2007 या उसका लेटर वर्जन में ही ओपन होगा। अगर आपके पास में एक्सेल का पुराना वर्जन है तो आपको अपना एक्सेल का वर्जन जो है वो अपडेट करना होगा। फिर वहां पे आपको सर्टिफिकेट का टाइप जो है वो सिलेक्ट करना पड़ेगा ड्रॉप डाउन ऑप्शन से, और फिर जो है उसके अंदर में आपको डेट्स इनपुट करने होंगे जो भी आपके सिस्टम का फॉर्मेट है। जैसा कि ये आपका सिस्टम का generally month, day and year wise format रहता है, आप उसी तरीके से इनपुट कर देंगे। एक्सेल जो है उसको ऑटोमेटिकली अपने फॉर्मेट में ले लेगा और यहाँ पे आप इस फॉर्मेट में कॉपी पेस्ट ऑप्शन जो है वो यूज़ नहीं कर सकते इस सेल के अंदर में। और सारे पैरामीटर्स एंड वैल्यूज़ को आपको फिल करके फिर उस फाइल को आपको सेव कर देना है। फिर आपको अपलोड फाइल पे क्लिक करना है और जो भी आपने फाइल सिलेक्ट कर रखा है उस फाइल को सिलेक्ट कर देना है अपलोड होने के लिए। और एंड में पोर्टल जो है वो पॉपुलेट कर लेगा वो जो डेटा आपने अपलोड किया है। फिर उस डेटा को पोर्टल वेरीफाई करेगा। अगर वो डेटा आपका करेक्ट है तो आपको एक ओटीपी मिल जाएगा आपके नंबर पे और उस ओटीपी को आप वेरीफाई करके सबमिट कर देंगे और उसके बाद में आपका Bulk UDIN जो है वो जनरेट हो जाएगा। ऑल्टरनेटिवली ये भी बताया गया है कि option of filing the details of type of certificates, dates and key fields, सारी चीज़ें अवेलेबल है इस फॉर्म के अंदर में ही। तो मुझे उम्मीद है दोस्तों हम लोगों ने ये जो डिस्कशन किया है ये आपको समझ में आया होगा। तो इसी तरीके से आप अपना UDIN को बल्क में जनरेट कर सकते हैं। अगर अच्छा लगा है ये तो डेफिनेटली चैनल को एक सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर लीजिए और अपने दूसरे मेंबर्स के साथ में शेयर कर दीजिए सो that वो भी इसको अच्छी तरीके से जान पाएँ। Thank you very much.